आज मैं आपको ojri साफ़ करके इसका स्मेल ख़त्म करने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। बिल्कुल भी बदबू नहीं आएगी, एकदम दूध के जैसा ये सफ़ेद होगा। पूरा वीडियो में लास्ट तक हमारे साथ बने रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमने कोई भी टूथपेस्ट लेना है जो आपके घर में इस्तेमाल होता है, वो टूथपेस्ट ले लीजिएगा। और ये ojri का जो पोटी होता है ना, जो साफ़ करना बहुत ही मुश्किल होता है, हमने यही साफ़ करके आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें ना जो अंदर साइड में देखिए ये चर्बी होता है और इसके ऊपर ना बहुत सारे कचरे लगे होते हैं, वो हाथों से नोच नोच कर पहले आपको इसे साफ़ करना है। और इसे आपके एरिया में क्या कहते हैं कमेंट करके बताइएगा। कहीं पे इसे बोटी कहते हैं, कहीं पे ojri और कहीं पे अतरी पचौनी और क्या क्या इसके नाम है। तो चलिए हमने इसे साफ़ कर लिया और गर्म हमने पानी लिया था और इसे हमने तीन मिनट के लिए ये गर्म पानी में छोड़ देना है। देखेंगे कि ये थोड़ा थोड़ा सा उखड़ने सा लगता है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और हमने यहाँ पर चम्मच लिया है और चम्मच की मदद से हमें जिस तरह से वीडियो में बता रहे हैं उस तरह से इसकी सफाई करनी है। ये थोड़ा सा गर्म होता है तो ये पेटी का जो हिस्सा है ना, ये जो ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है साफ़ करना, पर चम्मच से करेंगे बहुत ही आसानी से ये निकल जाएंगे। तो ये देखिए कितना ये गंदा सा दिख रहा है ये साफ़ होने के बाद भी। तो दो तीन पानी से हमने इसे धो लिया है। अब जो हमने टूथपेस्ट लिया है तो ये आपके पास वाइट वाला टूथपेस्ट कोई हो तो वो लीजिएगा, उससे ज़्यादा अच्छा ये साफ़ होता है। और हमने इस, इसके ऊपर अच्छी तरीके से रगड़ रगड़ करके इसे साफ़ करना है। जिस तरह से आप कपड़ा धोते हैं ना, सेम वैसे ही इसे रगड़िए दो तीन मिनट के लिए। तो ये देखेंगे एकदम वाइट सा ये हो जाएगा। उसके बाद इसका स्मेल हटाने के लिए हमने क्या करना है, हमने एक बर्तन में पानी लेना है। तीन से चार चम्मच हमने विनेगर डाले हैं और ojri को तीन चार पानी से अच्छी तरीके से धो लिया है। उसके बाद विनेगर वाला पानी में हमने आधा घंटा के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद ये पकने के लिए तैयार है, एकदम स्मेल फ्री।